जिन्दगी में अगर कुछ अलग करना है तो अपने काम को थोड़ा अलग तरह से करना होगा तब ही आपको जीत मिलती है पहचान मिलती है इस बात को चरितार्थ किया है रंजीत सिंग ने जो ट्राफिक पुलिस में है और सोशल मीडिया पर अपने काम की वज़े से च्छाय इंदोर के रंजीत सिंग डांस करते करते ट्राफिक कंट्रोल करते हैं और सड़क नियमों को लेकर लोगों को जागरुक भी करते हैं उनका ये अलग अंदास देखकर लोग भी उनकी बात को ज़रूर सुनते हैं रंजीत सिंग का कहना है कि उनके के दोस्त की सड़क हाथसे में दर्दनाक मौत हो गई थी जिसके बाद उन्होंने कुछ अलग तरह के से लोगों को जागरुक करने की ठानी ताकि लोग उनकी बात को जरूर सुने जो चुराय पर रोखना हो दो जर्टी मेरा पोस्टरिंग इंडरो ट्राइब प्लिस में हुआ और उसके बाद जो जो चेंज आया मेरे लाइब में लोगों के प्रती एकदम पोजिसिफ हो गया कि ने इनको ट्रफिक में नहीं मनने देना रोट पर नहीं मनने देना काम करना ह बहुत स्यादा और मेरा अंदर के जो स्केल था डांस स्केल जो कहें जिसको लोग आप डांसिंग कोफ के नम जानते हैं मैं 2003 से 2004 से डांस करके लोगों को रुपने लगा शुरू में कहीं ने कहीं एप्रेसेसन कम और लोग मजाग उड़ाते थे कि क्या कर रहा है पागल हो यह बहुत कुछ सुनने को मिलता पर एंड अफ देजल्ट जो छे मैने बाद आने लगा लोग चुराय पर रुखने लगे लोग एप्रेसेट करने लगे मेरे वख को लोग अंदर कभी नगे ट्राफिक सेंस जानने लगा और यह कहानी बड़ते बड़ते आद 20 साल हो गाए बियारब़ते लगाताल है जब मुझे यसा लगता है कि ट्राफिक ट्राफिक से फिले था उसमें जनी बास अनतर कही ने जो लोगने शेंस दा वह पहुत ज्यादे इंक्रीज हुआ है लोग तरेसेंस जागा है लोग अवें और निमेज भी पॉजिटिव बनी है अच्छी बनी है और डांस फॉर्म ने जो मेरे तुस अपने थे डांसर बनने के वो कहने के चुराइब पुरे हो रहे हैं यह बात अलग है कि मैं बिना म्यूजिक के वो वर्काउट करता हूं इसे मेरी पॉड़ी फिट रहती है और मुझे करना अच्छा लगता है और कभी इ दिन रिखता है और यो बेस्ट कॉम्प्लिमेंट होता है मेरी लाइफ का रंजी सिंग के पिता पुलिस में थे उन्हें देखकर उनकी श्रू से ही पुलिस ऑफिसर बनने के इच्छा थी साथ ही डांसर बनने का सपना भी था लेकिन वो सपना पूरा नहीं हो सका और रंजी सिंग पुलिस में भरती हो गए सिंग को साल 2019 में जीवन रक्षा पदक भी मिल चुका है उन्होंने 13 लोगों की समय पर अस्पताल पहुचा कर जान बचाए थी जिसके बाद उन्हें ततकालिन आईजी ने समानित भी किया था